हर देश की ताकत उसकी सेना होती है। सीमा पर लगातार सेवा देने से आज हम लोग अपने घरों में सुरक्षित बैठे हैं। आज हम आपको भारत के कुछ ऐसे सबसे खतरनाक, शानदार और इंटेलिजेंट कमांडो के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन्हें स्पेशल जगहों पर तैनात किया जाता है। इन कमांडो के आगे दुश्मन चुटकियों में घुटने टेक देते हैं। ये देश की आन बान और शान है। आइए जानते हैं इनके बारे में। Para commando. Para commando Bharat की सबसे शिक्षित कमांडोज होते हैं। 1965 में भारत पाकिस्तान युद्ध और 1999 में कारगिल युद्ध की जीत में para commandos महत्वपूर्ण भूमिका निभा चुके हैं। वहीं 2016 में हुई सर्जिकल स्ट्राइक में भी para commando का प्रमुख हाथ था। मार्कोस। मार्कोस का नाम आपने कम ही सुना होगा। इंडियन नेवी के स्पेशल कमांडोज जिन्हें आम नज़रों से बचाकर रखा गया है। मार्कोस को जल, थल और हवा में लड़ने के लिए विशेष ट्रेनिंग दी जाती है। समुद्री मिशन को अंजाम देने में इन्हें महारत हासिल है। 20 साल की उम्र वाले प्रति दस हजार युवा सैनिक में से एक का सिलेक्शन मार्कोस फोर्स के लिए होता है। इसके बाद इन्हें अमेरिकी और ब्रिटिश सील्स के साथ ढाई साल की कड़ी ट्रेनिंग करनी होती है। स्पेशल ऑपरेशन के लिए इंडियन नेवी के इन कमांडोज को बुलाया जाता है। मार्कोस हाथ पैर बंधे होने पर भी तैरने में माहिर होते हैं। कोबरा कमांडो। संसद भवन और राष्ट्रपति भवन की सुरक्षा का जिम्मा कोबरा कमांडो के पास है। कोबरा का गठन 2008 में किया गया था। कोबरा यानी कि commando battalion for resolute action. Cobra के जवानों को गोरिल्ला ट्रेनिंग द्वारा तैयार किया जाता है। कोबरा के जवानों को वेश बदलने से लेकर घात लगाकर हमला करने में कोई मात नहीं दे सकता है। गरुड़ कमांडोज। भारतीय वायुसेना की एक विशेष टुकड़ी है जो आतंकवादियों की सबसे बड़ी दुश्मन मानी जाती है। यह आतंकवादियों के उनके बिल में घुसकर मारने के कारनामे करती है। जम्मू कश्मीर में हुए हमले में सेना ने एक अहम किरदार निभाया था। गरुड़ कमांडोज की ट्रेनिंग काफ़ी सख्त होती है, इसलिए इन्हें आतंकवादियों का काल कहा जाता है। घातक। घातक फोर्स के जवान इतने शक्तिशाली होते हैं कि एक जवान दुश्मन सेना के 20 सैनिकों को धूल चटाने के लिए पर्याप्त होता है। युद्ध के वक्त बटालियन के आगे चलने वाली भारतीय सेना की स्पेशल कंपनी घातक तोपखानों को नष्ट करने में माहिर होती है। इन्हें क्लोज बैटल और मैन टू मैन असॉल्ट की कड़ी ट्रेनिंग दी जाती है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.